जय हिंद दोस्तों, क्लास सिक्स्थ NCERT के चैप्टर नाइन तक हमने कवर कर लिया है। आज चैप्टर टेन देखेंगे और इसके साथ साथ UPSC के Previous Year Questions भी हम लोग करते जा रहे हैं। तो ये चैप्टर टेन है और इससे पहले के लेक्चर्स आप ज़रूर देखिए, बहुत सारी चीज़ें हमने कवर की थी और साथ में क्वेश्चंस भी किया था। देखिए बहुत बार क्या होता है ना कि ये जो क्वेश्चंस हैं NCERT के वो directly CDS, NDA, even civil services में भी पूछे गए हैं और ये सारे सवाल भी मैं आपको दिखाता हुआ चल रहा हूँ। तो आज आइए बात करते हैं चैप्टर टेन के ऊपर। चैप्टर का नाम है TRADERS, KINGS AND PILGRIMS। TRADERS का मतलब होता है व्यापारी, किंग्स का मतलब राजा और पिलग्रिम्स का मतलब होता है यात्री, बेसिकली जो धार्मिक पर्पज से यात्रा करते हो। आ, तो यहाँ पे देखिए ये जो TRADERS वाला पार्ट ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने गौर किया हो तो सिविल सर्विसेज 2012 में श्रेणी के ऊपर क्वेश्चन आया जो कि गिल्ड कहलाता है, वो क्वेश्चन भी हमने लास्ट के लेक्चर में कवर किया। Now northern black polished ware के बारे में हमने बात किया था कि ये क्या होता है, ये मिट्टी के बर्तन होते हैं और इतने ज़्यादा ये फाइंड होते हैं, इतने ज़्यादा ये परिष्कृत होते हैं कि बिल्कुल पॉलिश्ड होते हैं और बहुत ज़्यादा चमकदार लगते हैं देखने में। अब ये जो पॉटरी है, स्पेशली बॉल्स देखा जाए और प्लेट्स देखी जाए तो बहुत सारे साइट्स में देखने को मिलती हैं। तो अब ये सवाल उठता है कि एक ही तरह के जो पॉटरी है वो देश के ही देश के अलग-अलग कोने में कैसे पहुंची। तो यही सवाल का जवाब ढूंढने के लिए हम लोग समझेंगे कि देखिए किसी भी रीज़न पर, किसी भी कंक्लूजन पर पहुंचने के लिए हम लोग हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव में हम लोग कुछ इंसिडेंट को देखते हैं। जैसे इंसिडेंट यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे कंटेक्स्ट क्या है, कंटेक्स्ट ये है कि देश के अलग-अलग जगहों में एक ही तरह की पॉटरी देखने को मिल रही है। तो इस माध्यम से हम लोग इस कंक्लूजन पर पहुंच सकते हैं कि जरूर यहाँ पे TRADERS होते होंगे जो एक जगह के बने हुए सामान, क्योंकि कुछ सामान ऐसे होते हैं जो किसी एक ही पर्टिकुलर एरिया में देखने को मिलते हैं और अगर वो सामान अलग-अलग जगहों में देखने को मिलेंगे देश के, तो इस बात से अंदाज़ा लग जाएगा कि जरूर वहाँ पे TRADERS होते होंगे जो सेल करते होंगे चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह में। और अगर आप साउथ इंडिया को देखें तो गोल्ड हो गई, स्पाइसेस हो गई जैसे पेपर और प्रीसियस स्टोन्स, इनके लिए ये काफ़ी फेमस था। और अगर रोमन एम्पायर में आप देखें तो रोमन एम्पायर में पेपर को लेकर के काफ़ी वैल्यू की जाती थी और इस वजह से इसे ब्लैक गोल्ड भी कहा जाता था। अभी ये क्वेश्चन भी सिविल सर्विसेज में आया है, पेपर वाला मैं अभी आपको दिखाऊंगा, तो इसलिए बहुत ही ध्यान से समझिए, आपको एक सेकेंड भी ये नहीं लगना चाहिए कि ये चीज़ें काम की नहीं है। अभी हर एक पॉइंटर से हम लोग Previous Year Question करेंगे। और मैं हमेशा कहता हूँ सबसे ज़्यादा अगर कोई चीज़ इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में, अगर कोई सबसे बेस्ट गुरु है तो वो है सिलेबस और Previous Year Question। सिलेबस आपको ये बताता है कि क्या पढ़ना है, Previous Year Question ये बताता है कि आपको क्या छोड़ना है, ठीक है, क्योंकि यही चीज़ें हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो TRADERS के बारे में समझिए तो TRADERS carried many of these goods to Rome in ship across the sea and by land in caravan. तो क्या बताया जा रहा है कि जो यहाँ पे व्यापारी हैं बहुत सारे सामान रोम, रोम तक लेके जाएंगे, कहाँ पे, शिप्स में, क्योंकि रोम जो है वो जाने के लिए ऑफकोर्स लैंड का यूज़ तो कर नहीं सकते, बीच में बड़े, अ, सी आएंगे और वाटर बॉडीज आएंगे, इसलिए वहाँ पे सी, अ, यूज़ करते थे शिप्स का। लेकिन अगर इंडिया में ही अगर अलग-अलग सब कॉन्टिनेंट, सब कॉन्टिनेंट के अलग-अलग जगहों में पहुँचाना रहता था सामान को तो कारवां का यूज़ करते थे।
अभी कारवां भी हम लोग देखेंगे। There must have been quite a lot of trade as many Roman gold coin have been found in South India. बहुत सारे रोमन गोल्ड कॉइन्स देखने को मिलते हैं, तो इससे ये अंदाज़ा लगता है कि व्यापार काफ़ी फ्लरिश कर रहा होगा, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में चीज़ें इंपोर्ट एक्सपोर्ट की जा रही होंगी, तभी बहुत ज़्यादा संख्या में, भारी संख्या में गोल्ड कॉइन्स देखने को मिलते हैं। अब ये बॉक्स को ध्यान से समझिएगा, ये पोएम आपके काम का नहीं, लेकिन यहाँ पे जो पोर्ट मेंशन है वो बहुत ही ज़्यादा काम का है। अभी हम लोग देखेंगे Previous Year Question को। तो देखिए संगम पोएम की बात की जा रही है, एक संगम पोएम है, वहाँ पे बताया जा रहा है कि जो पुहार है वहाँ पे जो गुड्स लाया जा रहा है उसके विषय में बताया जा रहा है। पुहार कौन सा है, एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है ईस्ट कोस्ट में। अभी हम लोग मैप से भी इसे कवर करेंगे। क्या क्या बताया जा रहा है ध्यान से समझिए। शिप्स में क्या क्या लाया जा रहा है, shift prancing horses by sea in ships, bales of black pepper in carts, gems and gold borne in the Himalayas, sandalwood born in western hills, the pearls of the southern sea and corals from the eastern ocean, the yield of the Ganga and the crops from Kaveri, food stuff from Sri Lanka, pottery from Myanmar and other rare and rich imports. यानी यहाँ पे पुहार की जो बात की जा रही है, पुहार या पोम्पुहार भी कहीं कहीं पे लिखा मिलेगा, उसके विषय में बताया जा रहा है कि क्या-क्या चीज़ें किन जगहों से आएगी। जैसे अगर आप देखें तो ब्लैक पेपर को कार्ट्स में लाया जा रहा है, कार्ट्स का मतलब होती है ना, अ, गा-, जो लकड़ी के तख्ते की गाड़ी बनाई जाती है। सैंडलवुड देखने को मिल रहा है वेस्टर्न, अ, हिल्स में सैंडलवुड। उसके अलावा जो पर्ल्स है वो सदर्न सीज से, तो डिफरेंट जगहों से डिफरेंट चीज़ें लाई जा रही हैं। यहाँ पे आपको कोई भी बात याद नहीं रखनी, बस एक बात आप बहुत ही ध्यान से याद रखिए, जो पुहार पोर्ट है, पुहार जो बंदरगाह है, ये जो बंदरगाह है ये चोल पोर्ट है, चेर नहीं है, ध्यान रखना है आपको, चोला पोर्ट है। अभी हम लोग सारे पोर्ट देखेंगे क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आए, सीडीएस में भी पिछले साल आया था और बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, इवन सिविल सर्विसेज में भी क्वेश्चन आते हैं, तो ध्यान से समझिए। जो पुहार का पोर्ट है ये एक चोला पोर्ट है और इसी पोर्ट को कावेरी पट्टनम कहते हैं। क्या कहते हैं? कावेरी पट्टनम कहते हैं। किस पोर्ट को कहते हैं? पुहार पोर्ट को कहते हैं। ये क्या है? चोला पोर्ट। ठीक है, बस अभी आपको इतना ही ध्यान रखना और ये चीज़ें आपके काम की नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं कि जो कोस्ट होते हैं, जो तटीय प्रदेश होते हैं, ये जो तट होते हैं, इनमें न्यू किंगडम्स कैसे स्टेब्लिश देखने को मिले। तो जो सदर्न हाफ है सब कॉन्टिनेंट का, हमें पता है सदर्न हाफ कॉन्टिनेंट, ये इंडिया का सदर्न हाफ कॉन्टिनेंट, तो यहाँ पे हमें पता है लॉन्ग कोस्ट लाइन है और हिल्स, प्लेटूज, रिवर वैलीज देखने को मिलते हैं। अब इन्हीं रिवर वैलीज में जो कावेरी रिवर वैली है वो काफ़ी ज़्यादा फर्टाइल है। ठीक है, कावेरी नदी आपने मैप में देखा होगा। और chiefs and kings who control the river valleys and the coast became rich and powerful. अब जो इन रिवर वैलीज को जो राजा कंट्रोल करते हैं या जो चीफ कंट्रोल करते हैं वो काफ़ी ज़्यादा समृद्ध होते जा रहे हैं। इसके पीछे का रीज़न यहाँ से बिल्कुल स्पष्ट आपको होना चाहिए कि ट्रेड काफ़ी ज़्यादा फ्लरिश कर रही है। तो ट्रेडिंग फ्लरिश करने के का-, कारण क्या होता है, आ, जैसे अगर जो कोस्टल एरिया में जो किंग रहते हैं वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हैवी ड्यूटीज़, टैक्सेस लगा पाते हैं। इसके अलावा कभी-कभी वो खुद, आ, कंट्रोल करते हैं इन चीज़ों को, तो इस वजह से उन्हें काफ़ी ज़्यादा फायदा होता है। अब आगे देखिए जो संगम पोएम है उसमें मेंशन मिलता है मुवेंडर का, और मुवेंडर का मतलब क्या होता है? मुवेंडर का मतलब होता है थ्री चिप्स। क्या होता है? थ्री चिप्स। और ये डिनोट करता है थ्री रूलिंग फैमिलीज के हेड को, थ्री रूलिंग फैमिलीज के हेड को। कौन कौन से थ्री रूलिंग फैमिलीज के हेड को? चोल, चेर और पांड्या को। तो देखिए सिविल सर्विसेज में आपको पता होगा अक्सर ही क्वेश्चन आते हैं कीवर्ड के ऊपर, हिस्ट्री में खास करके मेडिवल और एंशिएंट हिस्ट्री से कीवर्ड के क्वेश्चन आना फिक्स होते हैं। तो मुवेंदर के बारे में पूछा जा सकता है कि क्या था, क्योंकि ये ज़्यादातर सोर्सेज में कवर नहीं किया गया, डायरेक्टली चोल चेर की बात की गई है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो चीफ है, जो हेड है, किसके हेड है? चोल के, चेर के और पांड्या के, इन तीनों के हेड को मुवेंदर कहा जाता है। नाउ आगे देखिए, each of the three chiefs had two centre of power, यानी जितने भी हमने जो तीन चीफ की बात की, चोल, चेर और पांड्या की, इनके दो सेंटर पे देखने को मिलते हैं, पहला इनलैंड में, दूसरा कोस्ट में। पहला इनलैंड में और दूसरा कोस्ट में। इसके पीछे का रीजन ये है, अगर कोई कोस्टल अटैक देखने को मिले तो यहाँ पे ये कंट्रोल कर सके, और कोई अंदर ही अंदर कोई अटैक करे जमीनी तौर पे तो उस टाइम भी, उस टाइम पे भी ये अपना बचाव कर सके। अब सिक्स सिटीज़ में दो सिटीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी हमने बात की कावेरीपट्टनम की, वो देखिए यहाँ पे बताया गया है कि एक चोल का पोर्ट है, और मदुरई की, और मदुरई क्या है? पांड्यन का कैपिटल। तो पांड्या की बात आई तो मैं आपको बता दूं कि पांड्या का सबसे इंपॉर्टेंट पोर्ट कौन सा है? कोरकाई। कौन सा सबसे इंपॉर्टेंट पोर्ट है? कोरकाई। ये पूछा गया C D S two twenty twenty one में, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान से याद रखिएगा। पांड्या का हालांकि वो सारे मैंने कवर किए हैं एक साथ, जो तीनों डायनेस्टीज़ के जो पोर्ट हैं चोल, चेर और पांड्या के, वो सारे मैंने कवर किए, लेकिन मैं फिर से करूंगा Previous Year Questions के साथ। उस टाइम पे हालांकि मैंने सब, सब कुछ कवर किया Previous Year Question में, वो भी आप देख सकते हैं हिस्ट्री की Playlist में। अब देखिए ये जो चीफ है वो टैक्सेस कलेक्ट नहीं करते हैं, बल्कि वो गिफ्ट लेते हैं पीपल से। ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है कि जो चोल, चेर और पांड्या के जो चीफ हैं वो क्या करते हैं, डायरेक्टली टैक्सेस ना लेकर के गिफ्ट लेते हैं लोगों से, मिलिट्री एक्सपेडिशन में जाते हैं, ट्रिब्यूट लेते हैं नेबरिंग एरिया से, और सब कुछ वेल्थ को रखते हैं अपने साथ, और बाकी जो वेल्थ है वो सपोर्टर को, अपने फैमिली के मेंबर को, सोल्जर को, इन लोगों को डोनेट कर देते हैं। बहुत सारे पोइट्स का कंपोजन देखने को मिलता है संगम कलेक्शन में, जो कि चीफ के प्रेज में लिखा गया है। जो हेड है यहाँ पे चोल, चेर और पांड्या के, उनके तारीफ में लिखा गया है, और इसके बदले में उन्हें क्या मिलता है? बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, जैसे कीमती पत्थर हो गए, सोने हो गए, घोड़े, हाथी, ये सारी चीज़ें मिलती हैं। अगर 200 सालों बाद देखें हम लोग इन डायनेस्टीज़ के उदय होने के 200 सालों के बाद, तो सातवाहन डायनेस्टी के बारे में पता चलता है। और सातवाहन डायनेस्टी किस एरिया में रूल करती है? इस वाले एरिया में, वेस्टर्न इंडिया में। वेस्टर्न इंडिया में आज के डेट में महाराष्ट्र, कर्नाटक आप कह सकते हैं। और इनमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट सातवाहन राजा है उसका नाम है गौतमी पुत्र श्री सातकर्णी। देखिए सातवाहन के बारे में बहुत सारी चीज़ें पढ़नी है, थीम्स वाली NCERT है जो अलेवेंथ क्लास की हिस्ट्री वाली, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डिटेल में दिया गया। फिलहाल बस इसी के साथ चलते हैं, आ, क्योंकि फिर उस टॉपिक को अलग से कवर करेंगे तो यहाँ पे काफ़ी लेंदी हो जाएगा। उससे हम लोग जब अलेवेंथ क्लास की बुक करेंगे तो काफ़ी डिटेल से समझेंगे। हालांकि अभी Previous Year Question तो करेंगे ही हम लोग। अब देखिए, he and other Satavahana ruler were known as lord of Dakshin Path.
दक्षिण पथ नाम से समझिए, दक्षिण का मतलब होता है साउथ, पथ का मतलब रास्ता, यानी वैसे रास्ता जो साउथ की ओर लेकर के जा रहा है, वैसा रास्ता जो कहाँ पे लेके जा रहा है, साउथ की ओर। और साउथ की ओर की ओर जो राजा लेके जा रहा है, उन राजाओं, उन, उन मार्गों को कंट्रोल करने वाले राजाओं को क्या कहते हैं, सातवाहन कहते हैं, ऐसा बताया जा रहा है। और which was also used as a name of entire southern region. कभी कभी बहुत ही सदर्न रीजन, सारे के सारे सदर्न रीजन को मिला करके दक्षिण पथ कह दिया जाता था, और वो अपने आर्मी को ईस्टर्न, वेस्टर्न और सदर्न कोस्ट हर जगह पे भेज करके कोस्ट को कंट्रोल करते थे। सो सातवाहन डायनेस्टी के बारे में मैं आपको कुछ बातें बता देता हूँ जो बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछी जाती हैं, और अगर आपसे पूछा जाएगा सवाल तो इन्हीं चीज़ों पे पूछा जाएगा। सबसे पहली चीज़ तो ये कि ये मेट्रोनीमिक नाम रखते हैं। मेट्रोनीमिक का मतलब पहले माँ का नाम लिखा जाएगा, फिर पुत्र लिखा जाएगा और फिर राजा का नाम लिखा जाएगा। जैसे मान लीजिए अगर कोई महारानी है गौतमी, तो लिखा जाएगा गौतमी पुत्र, उसके बाद इनका नाम दिया जाएगा। जो भी है गौतमी पुत्र सातकर्णी है तो सातकर्णी लिखा जाएगा। तो आप समझ रहे हैं। तो जब भी पूछा जाए बताइए कौन से किंग जो है अपना नाम मेट्रोनिमिक रखते हैं, तो वहां पे आंसर फिर क्या होगा, सातवाहन। ठीक है, मेट्रोनिमिक रखते हैं तो सातवाहन होगा। ये बहुत यूनिक लगता है उस टाइम के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि ज़्यादातर वहाँ पे जो राजा है वो मेल होते थे, फीमेल बहुत ही कम देखने को मिलती है। अगर आप हिस्ट्री के कंटेक्स्ट में देखो तो एंशिएंट इंडिया में आ, मुझे एक ही नाम ध्यान आ रहा है, गुप्ता किंग का, प्रभावती गुप्त का। और इसके अलावा अगर आप हम, हम हमारे मिडिल इंडिया में देखें तो मेडिवल इंडिया में हमें एक नाम और देखने को मिलता है, रजिया सुल्तान का। तो ये बस दो ही नाम है, तो इसलिए बहुत बड़ी बात है मेट्रोनिमिक नाम। लेकिन यहाँ पे जो किंगडम चलता है वो पेट्रीलिनियल चलता है, ये बात भी आपको क्लियर रखना है। इसका कहने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं होगा कि माँ है उसके बाद फिर उसकी बेटी आएगी किंगडम में, ऐसा नहीं होगा। ये चीज़ आपको क्रिस्टल क्लियर रखनी है। एग्जाम में पूछा जाता है कि यहाँ पे जो किंगडम है वो किस तरह से चलता है, तो वो पेट्रीलिनियल ही चलता है, लेकिन नाम मेट्रोनिमिक रखा जाता है। ये दो बातें मैंने आपको बता दी। इसके अलावा एक अगर बुक्स के बारे में पूछेंगे तो पूछते हैं कि गेह सतसाई बुक किसने लिखी। ये चीज़ें आपको नोट कर लेनी चाहिए क्योंकि यही चीज़ एग्जाम में पूछे गए। जैसे ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया, इससे पहले जो मेट्रोनिमिक वाला मैंने बताया वो C D S twenty twenty में पूछा गया। ये सारे क्वेश्चन हम लोग करेंगे विथ ऑब्जेक्टिव, बट अभी आप लोग क्योंकि ये चीज़ें यहाँ पे तो है नहीं, इसलिए ये चीज़ें नोट करना इंपॉर्टेंट है। तो इसे किसने लिखा है, हाल, एच ए एल ए, हाल राजा के द्वारा लिखा गया गेह सतसाई, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा तीसरी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात, कौन से भाषा को ये लोग नर्चर करते हैं, प्राकृत भाषा को, ठीक है, सातवाहन डायनेस्टी। और चौथी सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ये कौन से कॉइन्स निकालते हैं, तो लीड कॉइन्स, ना ही गोल्ड कॉइन्स, गोल्ड कॉइन्स और बाकी के कॉइन्स भी देखने को मिलते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा मात्रा में 80 टू 90 परसेंट यहाँ पे लेड कॉइन्स देखने को मिलते हैं। तो ये चारों बातें आप ध्यान रखेंगे, यही चारों बातें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सातवाहन डायनेस्टी से रिलेटेड क्वेश्चन इन्हीं से पूछा जाता है।
ना अब आगे बात करते हैं। अच्छा हाँ, ये सारी चीज़ें मैंने कहाँ पे कवर की हैं, तो आप अगर चेक करेंगे तो CAPF की मैंने एनालिसिस करवाई थी 2021 की। ये one of the first videos था मेरा Previous Year Question पे, ये आप देख सकते हैं Playlist के अंदर, वहाँ पे आपको मिल जाएंगी। आप ज़रूर देखिए, बहुत सारे मैंने क्वेश्चन कवर किए हैं। उस टाइम पे क्या है कि अगर एक क्वेश्चन आता है पूरे टॉपिक को मैं कवर करता था, और अभी भी ये इसी तरह से करता हूँ। एक अगर कोई क्वेश्चन आया तो पूरे के पूरे टॉपिक को कवर करता हूँ। ना आप देखिए आगे बात करते हैं सिल्क रूट की। सिल्क रूट अगेन, अ, छोटा टॉपिक है बट वेरी इंपॉर्टेंट। तो सिल्क रूट पहली बात नाम कैसे पड़ा? क्या रूट में सिल्क बिछा हुआ है? क्या रास्ते में सिल्क बिछे हुए हैं? ऐसा नहीं है। यहाँ से सबसे ज़्यादा सिल्क ट्रांसपोर्ट होते हैं, इसलिए इसे सिल्क रूट कहा जाता है। हम लोग देखेंगे मैप के माध्यम से। The rich glossy colour of silk as well as a smooth texture make it a highly valued fabric. यानी जो रिच ग्लोसी कलर होता है सिल्क का, और ये चीज़ें जो स्मूथ टेक्सचर होता है, ये चीज़ें सिल्क को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही वैल्यू, वैल्यूएबल फैब्रिक बनाती है। और सिल्क को बनाना एक कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है। रॉ सिल्क को एक्सट्रैक्ट किया जाता है सिल्क वॉर्म के ककून्स के द्वारा। तो रॉ सिल्क कहाँ से निकाला जाता है? ककून्स के द्वारा। उसके बाद उन्हें धागों में पिरोया जाता है, उसके बाद उसके कपड़े बनाए जाते हैं। और ये जो टेक्निक है, ये जो टेक्निक है, ये ध्यान रखिएगा, 7000 साल पहले कहाँ पे विकसित हुई? चाइना में। चाइना में विकसित हुई कौन सी टेक्निक? सिल्क से कपड़े बनाने की टेक्निक। तो ये जो सिल्क की डिस्कवरी है ये फिर जाने अनजाने में हुई। देखिए दुनिया में बहुत बड़ी-बड़ी डिस्कवरियाँ गलती से हुई हैं। <laughs> जैसे अगर मैं आपको बताऊं तो जो रबर हम लोग वल्केनाइज्ड रबर यूज़ करते हैं अमी, अ, चीज़ों को मिटाने में या और भी बहुत सारे कामों में, तो ये जो वल्केनाइज्ड रबर है ये भी गलती से, अ, इन्वेंट हुआ है, अगर आपको, अगर आपने इस विषय में सुना हो तो, चार्ल्स गुडियर के द्वारा। इसके बाद अगर आप देखें तो ये जो सिल्क की हमने बात की, ये सिल्क थर्ड मिलेनियम बीसी में ही चाइना के एक किंग थे, वो मलबेरी ट्री के नीचे बैठे थे और उन्हें वो जब टी, देखिए टी काफ़ी पहले से चल रहा है चाइना में, टी के ऊपर, अ, एक, एक ककून गिरता है। इसके बाद वो देखते हैं कि इससे तो पतले पतले रेसे हैं, धागे निकल रहे हैं, तो उस टाइम उनके मन में आइडिया आता है कि ये हमारे काम आ सकता है। उसके बाद वो टेक्निक इन्वेंट करते हैं कि किस तरह से इसे, आ, म, बनाना है, किस तरह से इसे कपड़े और धागों में पिरोना है। तो आप देख सकते हैं ये मतलब 7000 साल पहले, हड़प्पा सभ्यता से भी हज़ारों साल पहले की बात है, और ये चीज़ें हज़ारों सालों तक छुपा कर रखी गई और बाद में, अ, काफ़ी सालों, काफ़ी हज़ारों सालों के बाद जब चाइना तक ये चीज़ें पहुंची और चाइना से फिर बाकी अरब और बाकी जगहों पे पहुंची, तो बाकी लोग भी यहाँ पे, अ, सिल्क कल्टीवेशन करने लगे। और चाइना के जो सिल्क है, क्योंकि चाइना का मोनोपोली रहता था सिल्क में, तभी तो ये सिल्क रूट कहलाती थी। और किस तरह से ये सिल्क कैरी करते थे, काफ़ी, काफ़ी हाई डिमांड थी और, अ, जो लोग सिल्क कल्टीवेट करते थे चाइना में उस टाइम पे 7000 साल पहले काफ़ी ज़्यादा धनी हो जाते थे।
कभी कभी चाइनीज़ रूलर जो है वो बाकी देशों के राजाओं को भी सिल्क के गिफ्ट भेजते थे और वो बाकी देशों के लोग भी काफ़ी खुश होते थे और इस तरह से धीरे धीरे सिल्क की नॉलेज वेस्ट में भी पहुंची। और इसके पीछे के मनसा ये भी रहती थी कि राजा को अगर कोई सिल्क का कपड़ा भेजा गया तो वहाँ के जनता, जो धनी जनता है, वो भी सोचेंगे कि क्यों ना हम भी ये सिल्क को परचेज करें, भले ही कितनी भी कीमत यहाँ क्यों ना चुकानी पड़े। और दो हज़ार सालों के बाद जो सिल्क है वो फैशन बन गया, खास करके अमीर लोगों के बीच, रूलर्स के बीच, क्योंकि गरीब लोग इसे अफोर्ड अफोर्ड नहीं कर सकते थे, लेकिन बाकी के लोग यहाँ पे जो अमीर लोग हैं, जो राजा हो गए, जो रूलर्स हो गए, वो ज़रूर यहाँ पे पहनते थे। काफ़ी एक्सपेंसिव होता था क्योंकि इसके पीछे का रीज़न है क्योंकि काफ़ी दूरी से, क्योंकि अगर आप देखें तो चाइना से बाकी जगहों में पहुँचाना उस टाइम जहाँ जब कोई ट्रांसपोर्टेशन का माध्यम ना हो तो इसलिए ये काफ़ी महंगा पड़ता था और काफ़ी डेंजरस रोड होते थे, माउंटेन डेजर्ट होते थे और पीपल जो है रूट में काफ़ी हाई डिमांड भी मांगते थे TRADERS को पास होने के लिए, तो उन्हें पता था ये काफ़ी बड़ा मुनाफा करने वाला है। अब सिल्क रूट को देखते हैं। सो, इस मैप को देखिए, यहाँ पे क्या दिखाया गया है, ट्रेड रूट्स को दिखाया जा रहा है कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट ट्रेड रास्ते थे जहाँ से व्यापार होता था। बहुत सारे यहाँ पे ट्रेड रूट्स हैं और जो भी ट्रेड, देखिए कोई भी ट्रेड रूट होता था ना, वो किसी ना किसी पर्टिकुलर, पर्टिकुलर एरिया के द्वारा कंट्रोल किया जाता था। जैसे अगर हम लोग बात करें तो पर्शियन में जो रूट्स कंट्रोल किए जाते थे, यहाँ पे बाकी जहाज़ों को, बाकी एरियाज़ के लोगों को ट्रेड नहीं करने दिया जाता था क्योंकि इनकी मोनोपोली खत्म हो जाती है और ये लोग जो बहुत ज़्यादा मुनाफा कर रहे थे फोर हंड्रेड, फाइव हंड्रेड परसेंट का, वो चीज़ें यहाँ पे घट जाती। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो चाइनीज़ रूलर के द्वारा कौन-कौन से रूट के ऑक्यूपाई किए गए थे, ये देखिए सिल्क रूट बाकी जगहों से किस तरह से पहुंचा रहा है यहाँ पे टर्की और बाकी जो देश हैं। तो इसके अलावा ये सारी चीज़ें हो गई। इसके बाद अगर आप देखें तो यहाँ पे इंडिया का भी मैप दिया गया, इंडिया से भी जो एक्सपोर्ट होते थे, यहाँ देखिए पोडुका आप देख सकते हैं, पोडुका जो है वो अरिका मेडू को कहा जाता था। अरिका मेडू पर हमने बात की है लास्ट के लेक्चर में। मुजीरी हो गई जो इंपॉर्टेंट पोर्ट है, सोपाटमा हो गए, ये इन जगहों से, और ये बेरीगेजा जिसकी हमने बात की भरूच की, यहाँ से भी ट्रेड देखने को मिलता है। सो मान लीजिए अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि भारतीयों के लिए सिल्क मार्ग किसने ओपन किया, किसने स्टार्ट किया, तो देखिए जैसे कि चाइना के, हमने चाइना के विषय में समझा था कि चाइना से जो सिल्क रूट है वो चलता था और बाकी देशों तक पहुंचता था, लेकिन ये भारतीयों के लिए ओपन किया गया था कनिष्क के द्वारा। कनिष्क जो देखिए ये जो शक डायनेस्टी है ये हमारे भारत की नहीं, नॉर्थ वेस्ट में इन्होंने अटैक किया था और गांधार और बाकी रीजन पे ये राज करते थे। फर्स्ट सेंचुरी का टाइम, फर्स्ट सेंचुरी बीसी का, फर्स्ट सेंचुरी एडी का, ओके फर्स्ट सेंचुरी एडी का। और कनिष्क के विषय में जो सबसे खास बात है वो ये है कि कनिष्क, राइट, ये क्या सबसे खास बात है कि ये शक डायनेस्टी की स्थापना इन्होंने की थी। तो मैं कैसे याद रखता हूँ, देखिए लास्ट का वर्ड यहाँ भी शक है, यहाँ भी शक है। इंग्लिश में अगर आप लिखेंगे तो ये ऐसे दिखेगा, एस एच ए के, ये देखिए यहाँ भी एस एच के है, यहाँ भी एस एच ए के है, तो ऐसे आप याद रख सकते हैं। और स्टार्ट कब हुआ, बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछा गया ऑलरेडी कि जो शक डायनेस्टी उसकी स्टेब्लिशमेंट कब हुई, इवन सिविल सर्विसेज में पहले पूछा जाता था सेवेंटी एट ए डी में, याद रखिएगा। और शक डायनेस्टी की हमने बात की, कनिष्क इसके फाउंडर है और सिल्क रूट भारतीयों के लिए कनिष्क ने ही ओपन किया।
सो, जब हमने बुद्धिज़्म वाला लेक्चर किया था उस टाइम पे मैंने आपको बताया था कि किस तरह से बुद्धिज़्म बाकी देशों तक भी फैला। यहाँ पे भी हम लोग देखेंगे। तो कुषाण रूलर की बात की जा रही है कनिष्क के विषय में। तो देखिए ये हाँ ये शक डायनेस्टी है, शक डायनेस्टी की ही स्थापना की जिसे कुषाण कहते हैं। तो कुषाण रूलर जो है कनिष्क, जो 1900 सालों पहले लगभग राज करते हैं, इन्होंने बुद्धिस्ट काउंसिल ऑर्गेनाइज की। अब बुद्धिस्ट काउंसिल क्या होती थी, तो एक तरह की समिति होती थी जहाँ पे विभिन्न, विभिन्न विद्वान आकर के मिलते थे और चर्चा करते थे इंपॉर्टेंट मुद्दों पर। तो Ashvaghosha, Ashvaghosha a poet who compose the biography of Buddha Charit lived in his court. ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर से समझिए, जो कनिष्क राजा है उसके दरबार में कौन रहते थे? अश्वघोष रहते थे। अश्वघोष क्यों फेमस है? अश्वघोष क्यों फेमस है? क्योंकि ये एक बुद्धिस्ट स्कॉलर है, इन्होंने एक बुक लिखी। बुक का नाम क्या है? बुक का नाम है बुद्ध चरित। बुद्ध चरित बुक किसने लिखी? अश्वघोष ने। बुद्ध चरित बुक अश्वघोष ने लिखी। और ये जो बुद्ध चरित है ये क्या बताता है? गौतम बुद्ध के बायोग्राफी है, ठीक है, गौतम बुद्ध की बायोग्राफी है। किसने लिखी है? बुद्ध चरित ने। और अश्वघोष भी इस काउंसिल में शामिल थे ऑब्वियसली। और अश्वघोष और बाकी बुद्धिस्ट स्कॉलर संस्कृत में लिखना प्रारंभ करते हैं। और ये जो पुस्तक है बुद्ध चरित, ये भी संस्कृत में ही लिखी गई है, ये आपको ध्यान रखना है, पाली और प्राकृत में नहीं है। और बुद्ध चरित में ये गौतम बुद्ध की बायोग्राफी को बताते हैं। और जो अश्वघोष है वो किनके दरबार में? कनिष्क के दरबार में। तो क्या अश्वघोष के बारे में सिर्फ दो बातें जान लेना कि इन्होंने बुद्ध चरित लिखा है और कनिष्क के दरबार में थे और बुद्धिस्ट स्कॉलर थे, क्या इतना इनफ है? नहीं, इतना इनफ नहीं है। ये चीज़ हमें कौन बताएगा? ये Previous Year Question ही हमें बताएगा कि कौन-कौन सी बातें हमारे लिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, अभी जो ये सीडीएस का एग्जाम हुआ, CDS II 2022 का, यहाँ पे पूछा गया कि अश्वघोष की के द्वारा लिखी गई कौन सी किताब नहीं है। ऑप्शन है सरिपुत्र पराकरण, बुद्ध चरित, सौंदर नंदन या मंजूश्री मूलकल्प। अब देखिए ये अश्वघोष के एक बुक आपको पता होगा बुद्ध चरित, जो अभी हमने पढ़ा NCERT में, लेकिन बाकी के दोनों बुक तो यहाँ है ही नहीं। इसलिए मैं कहता हूँ कि ये चीज़ें आपको कौन बताएगा, खास करके हिस्ट्री के अंदर की बहुत सारी बातें जो मिसिंग है, अभी तक कोई ऐसी हिस्ट्री के सोर्स नहीं है जो सारी की सारी बातों को कंपाइल करती हो। इस वजह से मैं क्या करता हूँ, कोई भी टॉपिक लेता हूँ, उसके सारे UPSC के Previous Year Question को एक जगह कंपाइल करके सारे टॉपिक साथ में कवर करता हूँ। जैसे अगर आपने मेरी एंशिएंट बुक्स वाली वीडियो देखी होगी तो उस टाइम पर मैंने इसे कवर किया था, वो I think दो महीने पहले की बात है। तो यहाँ पे बुद्ध चरित, सरिपुत्र पराकरण और सौंदर्य नंदन, ये तीनों किताबें लिखी गई है। मंजूश्री मूल कल्प जो है वो एक ऑथर के द्वारा लिखी गई है, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा कॉमन बुक नहीं है और माना जाता है कि काफ़ी जो इसका थीम है वो अलग है, वो बुद्धिस्ट थीम नहीं है। सो, बुद्धिज़्म पर तो हमने बात की बट बहुत सारी चीज़ें हमने कवर नहीं की है। जैसे बुद्धिज़्म के विषय में हीनयान और महायान को नहीं कवर किया, काफ़ी ज़्यादा वो भी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया सिविल सर्विसेज में। तो हीनयान देखिए लेसर व्हीकल है और महायान, ये सब चीज़ें हम लोग बात करेंगे। पहले महायान का सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे कॉमन फीचर देखते हैं। देखिए महायान फीचर बाद में डेवलप हुआ महायान बुद्धिज़्म, और महायान बुद्धिज़्म में सबसे दो प्रमुख बातें देखने को मिलती हैं। पहला तो ये कि बुद्धा के प्रेजेंस को स्कल्पचर में दिखाया जाता है सर्टेन साइंस का यूज़ करके। तो अगर आपको याद हो तो मैंने एक वीडियो अलग से बनाई है बौद्ध धर्म की जो विभिन्न मुद्राएं गौतम बुद्ध के द्वारा जो रिप्रेजेंट की जाती हैं, जैसे अंजलि मुद्रा हो गई, भूमि स्पर्श मुद्रा हो गई, इन मुद्राओं को दिखाया जाता है कि इसमें महायान बुद्धिज्म में। और जैसे अगर आप अटेनमेंट को देखें तो was shown by sculpture of the peepal tree, peepal tree के द्वारा अटेनमेंट दिखाया जाता है कि किस तरह से गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति होती है और बुद्ध के स्टेचूज बनाए जाते हैं। अगर आपको याद हो, अगर आपने अच्छे से बौद्ध धर्म को समझा हो तो गौतम बुद्ध भी इस चीज़ के खिलाफ थे, स्टेचू और ये चीज़ें बहुत ज़्यादा नहीं बताई गई हैं, बट इनके बाद में महायान बुद्धिज़्म के अंदर भी वर्शिप की जाने लगी। ठीक है, गौतम बुद्ध का स्वयं ही कहना था कि किसी भी पर्सन की, लिविंग बीइंग की वर्शिप नहीं होनी चाहिए, बल्कि उनके आइडियल्स को आगे लेकर के जाना चाहिए। बट यहाँ पे ये चीज़ें देखने को मिल रही हैं। Many of these were made in Mathura, बहुत सारे मथुरा में बनाई जाती थी और कुछ जो है वो तक्षशिला में। The second change was a belief in Bodhisattva, और दूसरा जो बदलाव देखने को मिलता है वो बोधिसत्वा में देखने को मिलता है। और बोधिसत्वा क्या होते हैं? ऐसे पर्सन होते हैं जिनके विषय में माना जाता है कि अटेनमेंट, ये एनलाइटनमेंट अटेन कर चुके हैं। बोधिसत्वा क्या है? ऐसे पर्सन है जिनको ऑलरेडी ज्ञान की प्राप्ति हो गई है, एनलाइटनमेंट प्राप्त हो गया है, और इसके बाद ये बस जीवन इसलिए जी रहे हैं क्योंकि once they attain the enlightenment they could live in complete isolation and meditate in peace. यानी अटेनमेंट, एनलाइटनमेंट, एनलाइटन एनलाइटनमेंट अटेन करने के बाद ये आइसोलेशन में रह सकते हैं, मेडिटेट कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ें करने की बजाय ये क्या कर रहे हैं, लोगों की हेल्प कर रहे हैं, लोगों को टीच कर रहे हैं। ठीक है, ये होता है बोधिसत्व का काम। बोधिसत्व कैसे पर्सन है, दो बातें आपको ध्यान में रखनी। पहला तो ये कि इन्हें अट-, इन्हें एनलाइटनमेंट जो है वो प्राप्त हो चुकी है, लेकिन ये अब क्या कर रहे हैं, टीच कर रहे हैं, लोगों की हेल्प कर रहे हैं एनलाइटनमेंट प्राप्त होने के बावजूद। सो इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन सिविल सर्विसेज 2016 का है। आपसे पूछा गया है रिलीजियस हिस्ट्री के बारे में निम्नलिखित बातों पर विचार करिए। पहला कहा जा रहा है कि जो बोधिसत्व का कॉन्सेप्ट है ये हीनयान सेक्ट के बारे में, हीनयान सेक्ट के सेंट्रल है। तो हमने बात की कि हीनयान और महायान में जो बाद में जो, अ, डेवलप हुआ जो सेक्ट, वो महायान सेक्ट था, और महायान सेक्ट में बोधिसत्व की बात की गई, ना कि हीनयान में। ये अभी हमने देखा। तो फर्स्ट तो गलत है। सबसे पहली बात तो हमने यही की थी महायान सेक्ट के बारे में कि बोधिसत्व का कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है जो कि अपने सेल्वेशन को डिले करते हैं ताकि बाकी लोगों की भलाई की जा सके, बाकी लोगों को सिखाया जा सके। ठीक है, ये तो कॉन्सेप्ट था बोधिसत्व का। Bodhisattva is a compassionate one in his way to enlightenment. हाँ, ये बात सही है, हमने देखा अभी कि ये एनलाइटनमेंट के काफी करीब है, बट ये जानबूझ करके एनलाइटनमेंट को नहीं ले रहे क्योंकि बाकी लोगों की भलाई करना इनका उद्देश्य है। तीसरा कहा जा रहा है Bodhisattva delay achieving his own salvation to help all sentient beings on their path to it. बिल्कुल सही है, तो सेकंड और थर्ड यहाँ पे करेक्ट है। हमने देखा बोधिसत्व किस तरह से अपने, अपने सेल्वेशन को, अपने, अ, जो अचीवमेंट है उसे डिले करते हैं ताकि बाकी लोगों की भलाई की जा सके। तो सेकंड और थर्ड यहाँ पे करेक्ट। अब देखिए सिविल सर्विसेज का क्वेश्चन सिक्स क्लास के NCERT से डायरेक्टली इंस्पायर्ड है। अभी हमने दो तीन बातें जो पढ़ी वो दोनों ही ती-, बातें यहाँ पे पूछी गई हैं।
और यही नहीं, ये देखिए सिविल सर्विसेज 2019 का क्वेश्चन, यहाँ पे कहा जा रहा है कि कौन-कौन सी बातें महायान बुद्धिज्म का फीचर है। तो हमने देखा कि बुद्धिया को, बुद्धिज्म को, गौतम बुद्धा को डी डीफिकेशन की गई, मतलब मूर्ति पूजा की गई गौ-, गौतम बुद्ध की बना करके। दूस-, दूसरा कहा जा रहा है trading the path of Bodhisattva, हाँ बोधिसत्व का भी कॉन्सेप्ट हमने देखा, इमेज वर्शिप भी देखने को मिलती है। ये तीनों ही बातें महायान फीचर है। अभी ये तीनों बातें हमने देखी तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अब ये देखिए UPSC CAPF 2013 का क्वेश्चन, महायान और हीनयान के बारे में डिफरेंस हमसे पूछा जा रहा है। तो सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है बोधिसत्वा की, हमने देखा Mahayana believed in Bodhisattva while Hinayana do not. Mahayana Buddhism का यही तो बात है कि यहाँ पे बोधिसत्वा में अब बोधिसत्वा का कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है कि किस तरह से बोधिसत्वा का जो उद्देश्य होता है वो ये होता है कि वो अपने सेल्वेशन को डिले करे, आ, क्योंकि बाकी लोगों की भलाई की जा सके। तो सेकंड यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो आप देख रहे हैं अभी तो मैंने बहुत कम क्वेश्चन लिए हैं, अभी ऑलरेडी 10 से 15 क्वेश्चन सिर्फ बोधिसत्वा के कॉन्सेप्ट पर आए हैं, चाहे वो मैत्रेय बुद्धा वाला सवाल हो जो कि सिविल सर्विस में पूछा गया कि फ्यूचर बोधिसत्वा कौन है, फ्यूचर बुद्धा कौन है, या फिर इसके अलावा अव-, अवलोकितेश्वर पद्मपाणि वाला क्वेश्चन हो गया, बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। बट मैं सोच रहा हूँ कि ये जो बोधिसत्वा, जो लाटर बुद्धिस्ट कॉन्सेप्ट है, इन सब चीज़ों को एक साथ कवर करूँ जब मैं बुद्धिज़्म वाले टॉपिक को कवर करूँगा। ऐसे क्या होगा, यहाँ पे अगर मैं कवर कर दूँ तो ये देखिए वीडियो का, आ, हाफ के लास्ट का पार्ट है, तो यहाँ पे चीज़ें ढूंढना, रिवाइज करना डिफिकल्ट होगा, राइट। तो क्योंकि देखिए Previous Year Question मैंने आपको ऑलरेडी बताया 5 से 10 बार आपको कम से कम करने हैं Previous Year Question, भले आप कुछ भी रिवाइज ना करें, बट आपको Previous Year Question at least 5 से 10 बार रिवाइज करना ही है। और अगर इस तरह से हम लोग वीडियो लेक्चर के एंड में करेंगे तो फिर ये डिफिकल्टी आएगी, तो अलग से वीडियो कर लेंगे और उसमें सारे क्वेश्चन एक साथ कवर करेंगे और बहुत ही डिटेल्ड में डिस्कशन करेंगे। NCERT के अलावा भी बाकी सोर्सेज से जहाँ से यूपीएससी ने, क्योंकि अभी आप देखें तो एक क्वेश्चन मैंने लिया नहीं, वो क्वेश्चन था ये वाला, देखिए परमिता के बारे में पूछा गया था कि परमिता क्या होता है, और ये सिविल सर्विसेज 2020 का क्वेश्चन था। और आप बिलीव नहीं करेंगे, अभी हमने बोधिसत्वा की बात की, लेकिन perfection whose attainment led to the Bodhisattva path, यानी ऐसे परफेक्शन जिसकी अटेनमेंट बोधिसत्वा पाथ को लेकर के जाते हैं वो परमिता कहला-, कहलाते हैं। लेकिन ये चीज़ आपको किसी भी NCERT में नहीं मिलेगी। बोधिसत्वा की तो बात की जाती है हर बुक के अंदर, लेकिन ये परमिता टर्म नहीं देखने को मिलेगा। तो फिर हमें किस तरीके से पढ़ना चाहिए, इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि कोई भी टॉपिक अगर हम लोग लेंगे तो उसके डेप्थ में जाएंगे और देखेंगे कि किस नेचर के क्वेश्चन यूपीएससी यहाँ पे फ्रेम कर रही है, तभी हमें अच्छे से आइडिया लग पाएगा और हम समझ पाएंगे कि किस टॉपिक के कितने डेप्थ में जाना है, राइट। सो बुद्धिज़्म के स्प्रेड की बात की गई, बाकी जगहों में भी फैलता गया, वेस्टर्न और सदर्न इंडिया में भी बहुत सारे केव्स बनाए गए राजा रानियों के द्वारा ताकि अब बुद्धिज़्म को प्रमोट किया जा सके। They were often located near passes through the Western Ghat. और यहाँ पे आप देख सकते हैं इमेजेस, मथुरा की इमेज है, तक्षशिला की इमेज है, अलग-अलग जगहों पे आपको अलग-अलग तरह के स्कल्पचर देखने को मिलेगी। ये भी अगेन वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है बताइए मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट जो है वहाँ पे आपको कौन-कौन सी फीचर देखने को मिलेगी, या पूछ दिया जाएगा बताइए अमरावती ऑफ जो आर्ट है वो उसमें, अ, कौन सा फीचर देखने को मिलेगा। तो ये आर्ट एंड कल्चर का टॉपिक है, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
और बुद्धिज़्म जैसा कि हम लोगों को पता है श्रीलंका और बाकी देशों में भी, बाकी साउथ ईस्ट एशिया के देशों में भी काफ़ी तेज़ी से फैला। और देखिए एक बात और ध्यान रखिए, यहाँ पे सबसे जो ओल्डेस्ट फॉर्म है बुद्धिज़्म का वो है थेरावाद बुद्धिज़्म। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ें अगेन हम लोग जहाँ पे बात करेंगे महायान हीनयान की, वहाँ पे कवर करेंगे। और भी चीज़ें हैं, वज्रयान भी होता है। और थेरावाद बुद्धिज़्म को किन जगहों पे अडॉप्ट किया गया? साउथ ईस्ट एशिया के देशों में, जो कि सबसे ओल्डेस्ट फॉर्म है। और आगे बात करते हैं क्वेस्ट ऑफ पिलग्रिम्स की। तो पिलग्रिम्स की जब भी बात आती है, देखिए पिलग्रिम्स का मतलब होता है धार्मिक यात्रा, राइट, ये हम सबको पता है। तो पिलग्रिम्स की जब भी बात आती है एंशिएंट इंडिया में, तो सबसे पहला नाम आता है चाइनीज बुद्धिस्ट पिलग्रिम का, जिसका नाम है फाहियान। फाहियान आता, फाहियान की बात की जाती है जो कि 1600 सालों पहले लगभग भारत आता है। उसके बाद जुआन जांग, जिसे हम लोग वेन सांग कहते हैं, वो 1400 सालों पहले, और इत, इत्सिंग या आई किंग, ये अलग अलग नाम दिए जाते हैं, बट इसे इत्सिंग ही हम लोग पढ़ेंगे। और इत्सिंग जो है, जो कि जुआन जांग के 50 सालों के बाद आता है। जुआन जांग मतलब ह्वेन सांग, ह्वेन सांग के 50 सालों के बाद आता है, इत्सिंग आता है। और इस तरह से यहाँ पे हमें चाइनीज़ बुद्धिस्ट पिलग्रिम देखने को मिलते हैं। अब देखिए ये सिक्स क्लास के एनसीईआरटी, यहाँ पे सबसे पहले किसका नाम दिया गया? फाहियान का। उसके बाद किसका बताया गया? ह्वेन सांग का। और ह्वेन सांग के बाद में बताया गया इत्सिंग का, राइट। और ये जो तीन नाम है, अभी देखिए सिविल सर्विसेज में क्वेश्चन पूछा गया। दोस्तों इस प्रश्न को देखिए, ये सिविल सर्विसेज का ही है। आ, आपको चाहे आपको जो यहाँ पे यात्री दिए गए उन्हें क्रोनोलॉजी में सेट करना है। तो क्रोनोलॉजिकली अगर हम देखें तो मेगास्थनीज सबसे पहले आया हुआ भारत चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पे, काफ़ी काफ़ी पहले का टाइम है। और मेगास्थनीज के बाद हमने देखा कि इस तरह से बात की गई फाहियान की, यानी थ्री के बाद वन आएगा। उसके बाद ह्वेन सांग हमने देखा और उसके चालीस सालों के बाद इत्सिंग या आइकिंग कुछ कह लीजिए, तो थ्री वन फोर टू यहाँ पे देखने को मिलता है। और ये देखिए डायरेक्टली सिक्स क्लास के एनसीईआरटी में हमने देखा किस तरह से फाहियान, ह्वेन सांग और इत्सिंग की बात की गई है। तो कितना सरल हो जाएगा हमारे लिए इन चीज़ों को पढ़ने के बाद। अभी सिक्स क्लास के एनसीईआरटी आरटी वाला क्वेश्चन सिविल सर्विसेज में पूछा जा रहा है, तो काफ़ी आसानी से यहाँ पे हम लोग सेट कर लेते हैं कि हाँ फाहियान आया, ह्वेन सांग आया, यानी one four two, one four two हमें एक ही ऑप्शन, एक ही ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट है। सो, ये हमने देख लिया, ये सारी चीज़ें हमने कवर की। और उसके बाद ये अलग-अलग जगहों में आते थे और ये किन-किन जगहों को विजिट करते थे, जो भी बुद्धा के लाइफ से एसोसिएटेड जगहें हैं, जो मोनेस्ट्रीज हैं, उन्हें विजिट करते थे। जैसे अगर आप देखें नालंदा में खास करके, तो नालंदा में काफ़ी सारी यहाँ पे बौद्धि, एक बहुत ही बड़ा बुद्ध लर्निंग साइट था, बुद्धिस्ट लर्निंग साइट था, तो यहाँ पे काफ़ी सारे चाइनीज़ यात्री आते थे और बहुत चीज़ें बताते हैं। खास करके अगर हम लोग ह्वेन सांग के बारे में देखें तो ये तो यहाँ तक कहते हैं कि बहुत कठिन टेस्ट होता था, उसके बाद लोगों को वहाँ पर एंट्री होती थी, उसके बाद पढ़ने दिया जाता था और एक बहुत ही अच्छा रूटीन फॉलो किया जाता था। और ये जो पिलग्रिम से देखिए, हम लोगों के लिए कहना बहुत आसान है कि हाँ चीन से यात्री आ रहा है या दूसरे जगहों से आ रहा है, लेकिन उस टाइम के कंडीशन के अकॉर्डिंग देखें तो it is like it is like a deadly work, बहुत ही बहुत ही ज़्यादा खतरनाक काम था, क्योंकि उस टाइम अगर आप देखें तो रास्ते बहुत ज़्यादा कठिन थे, बहुत ज़्यादा डेंजरस देखने को मिलता था, कहीं पर भी यात्रियों को लूट लूट लिया जा सकता था। तो इस तरह की बातें थी, क्योंकि उस टाइम की सिचुएशन अगर आप देखें आज से करीबन चौदह पंद्रह सौ साल पहले, तो उतनी सही कंडीशन नहीं थी, ना ही बेटर ट्रांसपोर्ट थे, तो बहुत कठिन होता था यात्रा करना। और इवन अगर आप देखें मेगास्थनीज की स्टोरी में, तो यहाँ तक ये भी बताया जाता है कि जब मेगास्थनीज बंगाल की खाड़ी होकर के जा रहे थे चीन की ओर, तो उस टाइम पे जब इनका सीप में, इनके सीप में पानी भर जाता है, तो फिर इनके पास ऑप्शन होता है या तो अपने सामानों को, किताबों को जो ये नालंदा और डिफरेंट यूनिवर्सिटीज से कलेक्ट करके ले करके जा रहे हैं, उन्हें नीचे फेंक दिया जाए या खुद इन्हें अपनी जान गंवानी पड़े। बट इन्हें इतना प्रेम होता है अपने पुस्तकों से और अपने ज्ञानवर्धक चीज़ों से कि ये कहते हैं कि अब डूब <laughs> क्यों ना डूब के मरना पड़े, इसी के साथ मरेंगे, बट ये किताबें फेंकेंगे नहीं, इन किताबों को चीन तक ज़रूर लेकर के जाएंगे, अब इतना आगे आए हैं तो, और वो सक्सेसफुली पहुंच जाते हैं फाइनली चाइना। तो इस तरह की लर्निंग साइट्स देखने को मिलती है इंडिया में, इसलिए हमारा देश महान है। और ये चीज़ें अगर आप उस टाइम के पर्सपेक्टिव से देखें तो काफ़ी बड़ी बात है। सो दोस्तों इस क्वेश्चन को देखिए, ये सिविल सर्विसेज 2013 का क्वेश्चन है। आपको कहा जा रहा है कि चीनी यात्री ह्वेन सांग जो कि भारत आया, बहुत सारे कंडीशन और कल्चर को रिकॉर्ड करता है उस टाइम पे, तो कौन-कौन सी बातें वो लिखता है भारत के संदर्भ में। पहला कहा जा रहा है कि जो रोड है और रिवर रूट है वह कंप्लीटली इम्यून फ्रॉम रोबरी, यानी जो सड़कें हैं और जो रिवर मार्ग है, जो नदी का मार्ग है, वो रॉबरी से पूरे तरीके से कंप्लीटली इम्यून है। अभी हमने सिक्स क्लास के एनसीईआरटी में क्या देखा कि रोड्स काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हैं, रोड्स में चोरियां, रॉबरी देखने को मिलती है, इस वजह से यात्रा करना काफ़ी कठिन होता है। तो फर्स्ट तो हमारे आंसर में आना ही नहीं चाहिए। सबसे पहले फर्स्ट को हटाएंगे और ये आ गया हमारा आंसर ऑप्शन बी। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं सिर्फ एक स्टेटमेंट पे बेसिस पे हमने सिविल सर्विसेज के क्वेश्चन को डिकोड कर दिया और ये सिक्स क्लास की एनसीईआरटी से पॉसिबल है, तो कुछ भी पॉसिबल है। तो ये चीज़ देखिए अगेन जो कहते हैं कि सिक्स क्लास के एनसीईआरटी से क्वेश्चन नहीं आते, यहाँ पे आप देख सकते हैं डायरेक्टली। और बाकी अगर आप ये देखिए, ये चीज़ें ना बहुत ज़्यादा लॉजिकल होती हैं। जब भी मैं कहता हूँ आपको, जब भी एनसीईआरटी पढ़नी है तो क्वेश्चन आएंगे, लेकिन डायरेक्टली आएंगे या नहीं ये डिपेंड करता है आपके परसेप्शन पर, और ये चीज़ें आपको सोचनी पड़ेंगी लॉजिकली। और रीड बिटवीन द लाइन्स की असल बात यही है कि आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा कि हाँ जो यात्रा है वो काफ़ी कठिन होगी, तो कंप्लीटली वर्ड कहाँ से आ गया? क्या ऐसा आज के डेट में भी ऐसा पॉसिबल नहीं है कि रोड्स कंप्लीटली इम्यून हो रोबरी से? तो 1500 सालों पहले कैसे ये चीज़ पॉसिबल होती, राइट? तो और जैसे ही आप एलिमिनेट करेंगे यहाँ पे आंसर निकल करके आ जा रहा है। बाकी के दोनों तीनों स्टेटमेंट देखेंगे तो थोड़ा आपको डिफिकल्ट लगेगा देखने में। ऑफेंस को पनिशमेंट को लेकर के बहुत तरह की पनिशमेंट दी जाती थी, जैसे फायर, वाटर, पॉइजन, ये तरह के जो इंस्ट्रूमेंट थे जो कि डिटरमाइन करते थे कि कोई पर्सन गिल्टी है या नहीं, और ट्रेडमैन्स को ड्यूटी देनी देनी पड़ती थी काफ़ी हैवी। वैसे ये थर्ड वाली चीज़ भी हमने पढ़ी एनसीईआरटी में कि काफ़ी हैवी ड्यूटीज़ लगती थी सिल्क रूट से जो सिल्क लाए जाते थे उस पर। तो जब भी यहाँ पे बात आती है रीड बिटवीन लाइंस की, तो यहाँ पे आप साफ साफ पढ़ सकते हैं, they wrote of the dangers they encounter on their travels, कितने तरह की डिफिकल्टीज आती थी इनके यात्राओं में, ये सारी बातें कही गई हैं।
फाहियान के विषय में बताया जा रहा है, फाहियान किस तरह चाइना पहुंचता है। तो ये स्टोरी मैंने आपको सम, समझा दी है कि ये सामान किस तरह से फेंकते हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। और जुएन जांग के बारे में देखिए, जुएन जांग हुएन सांग को कहा जा रहा है। Xuanzang who took the land route back to China carried back with him statues of Buddha made of gold, silver and sandalwood. बहुत सारे बुद्धा के स्टेचूज भी इनके द्वारा ली गई। और जो पचास से ज़्यादा मैनूस्क्रिप्ट हैं were lost when the boat which was crossing the Indus capsized, यानी कि जो बोट, जिस बोट से वो जा रहे थे वो जब डूब गई तो पचास से ज़्यादा जो मैनूस्क्रिप्ट है यहाँ पे गुम हो गई। He spend the rest of his life translating the remaining manuscript from Sanskrit to Chinese, यानी इनके जीवन का लक्ष्य यही था कि जो चीन के लोगों हैं उन लोगों तक भी बुद्धिज़्म के प्रचार प्रसार की जाए और बातें पहुंचाई जाए। तो उस टाइम पे जो संस्कृत से जो टेक्स्ट ये जो मैनूस्क्रिप्ट लेकर के आते थे वो उन्हें चाइनीज़ में ट्रांसलेट किया गया इन्हें जीवन पर्यंत, ताकि बाकी लोगों को भी ये चीज़ें समझाई जा सके। नालंदा के विषय में समझते हैं, एक यूनिक सेंटर है बुद्धिस्ट लर्निंग का, हमें पता है। तो देखिए यहाँ पे हुएन सांग की बात की जा रही है, हुएन सांग यानी जुएन सांग और जो बाकी पिलग्रिम्स है वो अपना समय बिताते हैं नालंदा में, नालंदा में पढ़ाई करते हुए, जो कि सबसे फेमस बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री था उस टाइम का। और जो टीचर्स है यहाँ, ये बात बहुत ज़्यादा अच्छी मुझे लगी और आप ये ज़रूर समझिए कि टीचर्स और जो मेन है वो हाईएस्ट एबिलिटी और टैलेंट के हैं। ये बातें देखिए ह्वेन सांग लिख रहा है। They follow the teaching of the Buddha in all sincerity, यहाँ पे पूरी सिंसेरिटी दिखाई जाती है बुद्धा के टीचिंग्स को लेकर के। जो मोनेस्ट्री के रूल है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है और हर किसी को मानना है, यानी काफ़ी अच्छी डिसिप्लिन देखने को मिलती है। डिस्कशन जो है वो दिन भर चलता है और ओल्ड और यंग मैन म्यूचुअली हेल्प भी करते हैं एक दूसरे की। लर्नेड मैन अलग अलग शहरों से आते हैं, अपने डाउट्स को सुलझाते हैं और जो गेट कीपर है वो न्यू एंट्रांस से डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछता है और they are allowed to enter only after they had to able to answer this. In difficult question, in logical question का आंसर देने के बाद ही वो उन्हें अंदर जाने की अनुमति मिलती है। और अगर आप देखें तो सेवन और eight out of every ten are not able to answer, यानी यहाँ पे जो गेट कीपर है उनके द्वारा इतने कठिन, इतने अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि सात से आठ लोग बाहर हो जाते हैं दस में से, केवल एक या दो लोगों को ही एंट्री मिलती है। तो list the reason why Xuanzang wanted to study in Nalanda. इसके रीज़न बहुत ऑब्वियस है, हम दे सकते हैं। सबसे पहला बुद्धिस्ट लर्निंग का सबसे बड़ा साइट था नालंदा। दूसरा तो ये कि बुद्धिस्ट लर्निंग के लिए ही ये पिलग्रिम यात्रा के लिए यहाँ पे पहुँचे थे। और तो, तो और ये सब ही रीज़न है नालंदा में इनके पढ़ाई करने के, स्टडी करने के लिए। दोस्तों वैसे तो ये लेक्चर 15 से 20 मिनट में ही खत्म हो जाता, बट बहुत सारे यूपीएससी के Previous Year Question इंक्लूड किए मैंने, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जब भी मैं लेक्चर्स लूँगा किसी भी बुक को, किसी भी चैप्टर के, तो ये ज़रूर इंश्योर करूँगा कि यूपीएससी के पीवाईक्यू ज़रूर डिस्कस करूँ, अदरवाइज़ वो चीज़ें फिर फ्यूटाइल हैं। तो भक्ति की बात करते हैं, भक्ति की शुरुआत कैसे हुई। तो एक समय, this was also the time, ये जो समय हम लोग देख रहे हैं इसमें सर्टेन डाइटीज़ की भक्ति की जाती थी, जो कि एक सेंट्रल फीचर है हिंदुइज्म का, और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस प्राप्त करता है। और डाइटीज़ कौन कौन से थे, यहाँ पे भगवान शिव हो गए, भगवान विष्णु हो गए, और बहुत सारी जैसे गॉडेस दुर्गा हो गई। इन इन डाइटीज़ की पूजा की जाती है। This deities were worship through bhakti, भक्ति का माध्यम अपनाया जाता है। एक आइडिया है जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ उस टाइम पे, और भक्ति को समझा जाता है एक पर्सन का डिवोशन उस चूजन डाइटी को लेकर के। Anybody whether rich or poor belonging to the so called high or low caste, man or women could follow the path of bhakti. यानी भक्ति के द्वारा, भक्ति के तहत हर प्रकार के लोगों को, हर प्रकार के लोगों के पास ये अपने डाइटीज़ को डाइटीज़ की पूजा कर सकते हैं। भक्ति का जो आइडिया है ये भागवत गीता में भी प्रेजेंट है, जो कि हिंदुओं का एक पवित्र धार्मिक ग्रंथ है, which is included in the Mahabharata. और इसमें जो भगवान श्री कृष्ण है वो अर्जुन को कहते हैं his devotees and friend to abandon all dharmas and take refuge in him as only he can sit sit Arjuna free from every evil. यानी ये शरण लेने को कहते हैं और हर प्रकार के जो एविल्स हैं उनसे मुक्ति मिल जाएगी। This form of worship gradually spread to different part of country, और देश के विभिन्न कोनों तक ये वर्शिप फैलती है और ये भक्ति का मार्ग होता है। और इस सिस्टम ऑफ बिलीफ के तहत if a devotee worship the chosen deity with a pure heart, the deity will appear in the form in which he or she may desire. यानी जिस रूप में जो यहाँ पे श्रद्धालु हैं जो भक्ति कर रहे हैं वो अगर चाहें तो उस रूप में यहाँ पे भगवान प्रकट हो सकते हैं। So the deity could be through of a human being, lion, tree और एनी अदर फॉर्म, किसी भी फॉर्म में डाइटी यहाँ पे आ सकते हैं। और एक बार जब once this idea gained acceptance, artist made beautiful images of this deity. यानी एक बार जिस जब इस आइडिया को अच्छे से एक्सेप्टेंस कर ली गई तो जो आर्टिस्ट हैं वो उन्होंने वो ब्यूटीफुल इमेजेस बनाते हैं इन डाइटीज़ के। भक्ति शब्द की उत्पत्ति भज से आया है। भज का मतलब होता है डिवाइड करना या फिर शेयर करना। और this suggest an intimate two way relationship between the deity and the devotee, यानी डिवोटी और डाइटी के बीच की रिलेशनशिप को बताता है। Bhakti is directed towards Bhagavat, Bhagavat से यह संबंधित है, which is often translated as God, जो कि गॉड्स के द्वारा गॉड्स को ट्रांसलेट किया जाता है, but also means one who possess and shares bhaga, यानी जो गुड फॉर्च्यून और ब्लिस को जो शेयर करता है वो भक्ति का मार्ग कहलाता है। भक्त के द्वारा बहुत सारे पोयम भी लिखे गए हैं। यहाँ पे एक पोयम दिया गया है। और चूंकि डाइटीज़ यहाँ पे स्पेशल होते हैं इसलिए डाइटीज़ को स्पेशल होम में रखा जाता है, टेम्पल्स वगैरह में अच्छे से रखा जाता है। और ये देखिए हिंदू के विषय में बताया गया कि जो वर्ड हिंदू है, like the term India is derive from the river Indus, यानी हिंदू जो वर्ड है ये भी इंडस से आया है, सिंधु से may be probably most probably word बना हो। और ये अरब्स के द्वारा, अरब्स और ईरानियंस के द्वारा यूज़ किया जाता था, जो कि रिवर के, रिवर के ईस्ट में रहते थे, सिंधु रिवर के ईस्ट में रहते थे। And to their, to their cultural practices including religious beliefs, religious beliefs को इंक्लूड करके ये टर्म ओरिजिनेट हुआ। यहाँ पे हमारा चैप्टर होता है ख़त्म। कीवर्ड काफ़ी सिंपल है, ये आप आसानी से मैच कर सकते हैं और ये चीज़ें भी काफ़ी आसानी से आप मैच कर सकते हैं। और ये कार्य आपका है, ये आपका होमवर्क है, आप ज़रूर मैच करें, काफ़ी अच्छी रिवीजन होगी। और देखिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टर्म्स है, अभी हमने देखा भी किस तरह से सिविल सर्विसेज में भी इवन डायरेक्टली क्वेश्चन आ रहे हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको कोई सुझाव अगर आपका है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप ये भी बता सकते हैं कि इसके पश्चात किस NCERT को स्टार्ट किया जाए। मैं सोच रहा था कि सीडीएस के कुछ सालों के प्रश्न पत्र हल करवा दूं, नेक्स्ट सीडीएस के लिए काफ़ी उपयोगी होगा। इसके अतिरिक्त सिविल सर्विसेज के भी स्टार्ट करने हैं मुझे, मैंने कंटिन्यू करना है। कुछ जो सिविल सर्विसेज का पेपर है वो कंप्लीट नहीं हुआ है अभी तक, और सीडीएस के क्वेश्चन में स्टार्ट करूंगा। इस चीज़ को भी लेकर के आप अपने विचार कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद।